क्यूं है ब्रह्मा जी का पूरे भारत में एक मंद्र हिंदूओं में तीन प्रधान देव माने जाते हैं ब्रह्मा विश्णू और महेश ब्रह्मा इस संसार के रचनकार है विश्णू पालेखार है और महेश संकारक है लेकिन हमारे देश में जार विश्णू और महेश के अनगिनत मंद्र है वही खुद की पतनी सावित्रे के शुराप के चलते ब्रमाजी का पूरे भारत में एक मात्र मंदिर है जो की राज़ ठान में प्रसिध दीर्थ पुस्तकर में इस्तित है आखिर के ओं दिया सावित्री ने अपने पती ब्रमाज को यशासराब इसका वरणर पुथ प्रणारő में मिलता है हिंदू धर्म ग्रंथ पुराण के मुताबिक एक समय धर्टी पर ब्रजनाशक नामक रुराक्षस ने उत्पात मचा रखा था उसके बढ़ते अत्याचारों से तंग आकर ग्रमभा जी ने उसका वद्ध किया लेकिन वद्ध करते वक्त उनके हाथों में तीनों जगे पर कमल का पुष्क गिरा इन तीनों जगों पर तीन झीले बनी इसी घटना के बाद इस स्थान के नाम पुष्कर पड़ा इस घटना के बाद से संसार की भलाई के लिए हाँ एक यग करने का फैसला किया ब्रह्मा जी यग करने हेतु पुष्कर पहुच गए लेकिन किसी कारणवश सावित्री जी समय पर नहीं पहुच सकी यग को पूर्ड करने के लिए उनके साथ उनकी पत्नी का होना जरूरी था लेकिन सावित्री जी के नहीं पहुचने की वज़े से उन्होंने गुर्जर समुदाय की एक कन्या गैत्री से विवा कर इस स्यग शुरू किया उसी तोरां देवी सावित्री वहां पहुची और ब्रम्भा के बगल में दूसरी कन्या को बैठा देख रोधित हो गई उन्होंने ब्रम्भा जी को श्राप दिया कि देवता होने के वापजूद भी कभी इनकी पूजा नहीं होगी सावित्री के इस श्राप को देखकर सभी देवता लोग डर गए उन्होंने उनसे विंति की कि अपना श्राप आपिस ले लीजिये लेकिन उन्होंने नहीं लिया जब गुस्सा ठंडा हुआ तो सावित्री ने कहा कि इस धर्ती पर से पुष्कर में आपकी पूजा होगी कोई भी दूसरा आपका मंदिर बनाएगा तो उसका बिनाश हो जाएगा भगवान विश्णु ने इस काम में ब्रह्मा जी की मदद की थी इस देवी सरस्वती ने विश्णु जी को भी श्राप दिया था कि उन्हें पत्नी से बिरहा का कुष्ट सहन करना पड़ेगा इसी कारणाम भगवान विश्णु का मानव अफ्तार को जन्म लेना पड़ा और 14 साथ के वनवास के दौरान उन्हें पत्नी से अलग रहना पड़ा था यह थी एसम न्यूज की रिपोर्ट